जय हिंद फ्रेंड, आज का टॉपिक है संविधान संशोधन polity का। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट ये चैप्टर है। इस इस टॉपिक में हम फुल डिटेल के साथ थ्योरी भी देखेंगे और एमसीक्यू भी देखेंगे। और इसमें हम पहले संविधान संशोधन के बारे में अट्ठाईसवां संशोधन, 89, 51, 42, छठी अनुसूची, दसवीं अनुसूची, ये सभी देखेंगे। और उसके बाद एक से लेकर अस्सी तक सभी हम अनुच्छेद भी देखेंगे। यानी कि अनुच्छेद नंबर एक में क्या कहा गया है, अनुच्छेद नंबर थ्री में क्या कहा गया है, टू में क्या कहा गया है, यानी कि टोटल कितना अस्सी तक हम अनुच्छेद देखेंगे। तो इसलिए इस वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है आपके आने वाले किसी भी एग्जाम के लिए, चाहे बैंक हो, ssc, railway, हर एग्जाम के लिए बहुत ही यूजफुल होने वाली है। तो आज का टॉपिक है संविधान संशोधन polity का, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें सबसे पहले हम संशोधन के बारे में देखेंगे, फिर अनुसूची के बारे में देखेंगे, उसके बाद हम अनुच्छेद देखेंगे। ठीक है, चलिए तो हम देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर संशोधन के बारे में देखेंगे, उसके बाद हम एमसीक्यू देखेंगे। एमसीक्यू भी जो भी रहेगा उसका भी पूरा डीपली में क्या किया जाएगा, एनालिसिस किया जाएगा। जो भी एमसीक्यू आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे पूरा एनालिसिस किया जा रहा है पूरा डीपली में, कि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। और अंत में हम देखेंगे, देखिए अंत में अनुच्छेद नंबर एक से लेकर नंबरिंग से लेकर कितना टोटल हम यहाँ पे अस्सी, टोटल हम यहाँ पे अस्सी अनुच्छेद देखेंगे। अनुच्छेद अस्सी में भी यही कहा गया है, अनुच्छेद अस्सी नंबर का है। अनुच्छेद तीन सौ सत्तर जम्मू कश्मीर राज्य के संबंध में अस्थायी प्रावधान, ये सभी कहा गया है। ठीक है, तो चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं। और हाँ फ्रेंड, अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब जरूर करेंगे। ऐसा कंटेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा कंटेंट है, हर क्वेश्चन के साथ भी डीपली एनालिसिस। चलिए तो देखते हैं आज का फर्स्ट टॉपिक है संशोधन के बारे में। संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संविधान में संशोधन का प्रावधान किया गया है। कब? अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ भाग बीस में संसद को भारतीय संविधान में संशोधन करने की शक्ति देता है। संशोधन से संबंधित विभिन्न विषयों में संशोधन विधेयक को पारित करने के लिए विभिन्न प्रकार के बहुमत की आवश्यकता होती है। ठीक है, ध्यान रखेंगे। अस्थायी प्रावधान संशोधन के लिए बहुत लचीले हैं और संसद के साधारण बहुमत द्वारा पारित किए जाते हैं। ठीक है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। आगे देखते अगला पॉइंट है यहाँ पे, दूसरों को संसद के दो सदनों के विशेष बहुमत या संसद के विशेष बहुमत के साथ साथ राज्य विधानसभाओं के आधे हिस्से की सहमति की आवश्यकता होती है। ध्यान रखिएगा, संविधान में संशोधन के लिए संसद में विशेष बहुमत के अलावा संवैधानिक आयोग या अलग निकाय जैसी किसी बाहरी एजेंसी की आवश्यकता नहीं है। संसद से पारित होने के बाद संशोधन विधेयक राष्ट्रपति को जाता है, जिसके बाद यह एक अधिनियम क्या होता है, बन जाता है। ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं यहाँ पे भारतीय संविधान में अब तक 105 संशोधन हो चुका है और 105 संशोधन कब हुआ था? जनवरी 2023 में हुआ था, ठीक है। अब ये संशोधन हो गया। अब यहाँ पे हम एमसीक्यू देखेंगे, एमसीक्यू के साथ उसका डीपली में एनालिसिस हम करते चलेंगे, ठीक है। चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन से। आज के यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संवैधानिक संशोधन शिक्षा का अधिकार प्रदान करता है, यानी कौन सा संशोधन है जिसमें शिक्षा का अधिकार का प्रदान कराता है? तो 86वां संविधान संशोधन यानी कि छियासीवां संविधान संशोधन में कहा गया है कि शिक्षा का अधिकार प्रदान करना। अब इसके बारे में हम यहाँ पे जानकारी करेंगे पूरा। 2002 में भारत के संविधान में छियासीवें संशोधन ने शिक्षा के अधिकार को संविधान के भाग थ्री में मौलिक अधिकार के रूप में प्रदान किया है। संशोधन का अनुच्छेद इक्कीस ए डाला जिसमें शिक्षा का अधिकार को 6 से 14 वर्ष के बीच बच्चों के लिए मौलिक अधिकार बना दिया गया है। शिक्षा का अधिकार विधेयक 2008 के लिए अनुवर्ती कानून और अंत में शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के लिए प्रदान किया गया। छियासीवां संशोधन में ये बात कहा गया है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर हम देखते हैं टू। जीएसटी, जीएसटी को एक कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा पारित किया गया था? तो एक सौ एक, एक सौ एक संविधान संशोधन द्वारा जीएसटी को क्या किया गया था? पारित किया गया। जीएसटी के बात है तो यहाँ पर हम जीएसटी के बारे में पूरा जानेंगे, ठीक है। जीएसटी का अर्थ वस्तु एवं सेवा कर होता है। जीएसटी को एक सौ एकवें संशोधन अधिनियम के रूप में पारित किया गया। यह एक जुलाई 2017 को अस्तित्व में आया था। पूरे भारत में वस्तुओं और सेवाओं के निर्माण, बिक्री और उपभोक्ता पर जीएसटी एक व्यापक अप्रत्यक्ष कर रहा है। यह केंद्र और राज्य सरकार द्वारा लगाए गए मौजूदा कई करों पर लगाए जाने वाला एक क्या है? टैक्स है, कर है। आगे देखते हैं, जीएसटी का अवधान को पहली बार 2005 में पी चिदम्बरम द्वारा संसद में पेश किया गया। जीएसटी लागू करने वाला पहला देश कौन सा था? फ्रांस था। जीएसटी के अंतर्गत अलग अलग टैक्स स्लैब जीरो परसेंट, पाँच परसेंट, बारह परसेंट, अठारह परसेंट और अट्ठाईस परसेंट है। ये अलग अलग टैक्स है जीएसटी का। ये पाँच गो होता है, एक दो तीन चार पाँच गो होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। एक राष्ट्र एक कर एक बाजार जीएसटी का आदर्श वाक्य है। जीएसटी का आदर्श वाक्य क्या है? एक राज्य एक कर और एक बाजार, ठीक है। आगे देखते हैं, अगला पॉइंट है यहाँ पे, वस्तु और सेवा कर को बढ़ावा देने के लिए अमिताभ बच्चन इसके ब्रांड एम्बेसडर बने हैं, ठीक है। आगे देखते हैं यहाँ पे, भारतीय संविधान का सौवां संशोधन अधिनियम भारत और बांग्लादेश के बीच भूमि सीमा समझौते को प्रावधान से संबंधित है। भारतीय संविधान के एक सौ दुवें संशोधन अधिनियम ने राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक का दर्जा दिया है। भारतीय संविधान का एक सौ तीनवां संशोधन अधिनियम आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए दस परसेंट आरक्षण से संबंधित है।
ठीक है, ये क्वेश्चन हुआ। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड, नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों को भारत के संविधान में जोड़ा गया, यानी नागरिकों को मौलिक कर्तव्य को भारत के किस संविधान में जोड़ा गया था? तो भारत के बयालीसवें संविधान संशोधन में ये नागरिक के मौलिक कर्तव्यों को भी जोड़ा गया था। कब? बयालीसवें संशोधन अधिनियम द्वारा। अब यहाँ पे हम इसके बारे में देखेंगे। ठीक है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद इक्यावन ए मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है। भारतीय नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों को उन्नीस सौ छिहत्तर में संविधान में शामिल किया गया था। इसे उस वर्ष की शुरुआत में सरकार द्वारा गठित स्वर्ण सिंह समिति के निर्देशों पर जोड़ा गया था। मौलिक कर्तव्य राष्ट्र विरोधी असामाजिक गतिविधियों जैसे राष्ट्रीय ध्वज को जलाने, सार्वजनिक संपत्ति को नष्ट करने के खिलाफ में ये होता है। यहाँ पे ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं यहाँ पे ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य दो हज़ार दो में छियासवें संशोधन अधिनियम द्वारा जोड़ा गया था। ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य को ध्यान रखिएगा। इक्यानवा संशोधन अधिनियम कब हुआ था? उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था। इक्यावनवा संविधान संशोधन उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था। अब इसके बारे में देखेंगे। यह नागालैंड, मेघालय, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश में अनुसूचित जनजाति के लिए लोकसभा में सीटों के आरक्षण प्रावधान करने के लिए अनुच्छेद तीन सौ तीस, तीन सौ बत्तीस में उपयुक्त संशोधन नागालैंड और मेघालय के विधानसभा में अनुसूचित जनजातियों के लिए सीटों के आरक्षण के लिए भी अधिनियम किया गया था। आगे देखते हैं, तेईसवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर में किया गया था। कब? उन्नीस सौ उनहत्तर में ये किया गया था तेईसवां संशोधन, थर्ड, ध्यान रखिएगा। देखते हैं आगे, देखते हैं पहले इसके बारे में। लिख दिया है आगे कि इसके लिए संविधान का अनुच्छेद तीन सौ तीस और तीन सौ बत्तीस में संशोधन में किया जा रहा है। भारत के संविधान में पहला संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। भारत के संविधान में पहला संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। पहले संशोधन भारतीय संविधान के नौवीं अनुसूची में जोड़ा गया था। इसने भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता प्रतिबंध कर इसे भारतीय संविधान में अनुच्छेद इकतीस से और इकतीस बी को सम्मिलित किया गया था। ठीक है, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर हम देखते हैं यहाँ पे फोर। दो हज़ार दो में किस संविधान संशोधन द्वारा शिक्षा को मूल अधिकार में शामिल किया गया? शिक्षा का मूल अधिकार दो हज़ार दो में किस संशोधन? तो छियासीवां संविधान संशोधन द्वारा शिक्षा को मूल अधिकार के रूप में जोड़ा गया। देखते हैं यहाँ से, ये तो चलिए फिर से इसको रिपीट कर लेते हैं। छियासीवें संविधान अधिनियम दो हज़ार दो में छः से चौदह वर्ष के आयु के बच्चों के लिए शिक्षा का मौलिक अधिकार बना दिया गया। संविधान का अनुच्छेद इक्कीस में जोड़ा गया है। इसमें कहा गया है कि राज्य छः से चौदह वर्ष के आयु के सभी बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्रदान करेगा। शिक्षा का अधिकार आरटी अधिनियम 2009 अनुच्छेद इक्कीस एक के अंतर्गत प्रावधान लागू करने के लिए अधिनियमित किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर फाइव, संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा मंत्रिपरिषद के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी निर्धारित की गई है? तो ये 91 संविधान संशोधन द्वारा ये बात कहा गया था। अब इसके बारे में हम जान लेते हैं कितना कहा गया था, कितना नहीं कहा गया था, पूरा डीपली में यहाँ पे देख लेते हैं। इक्यावन नाइन्टी वन संविधान संशोधन अधिनियम 2003 केंद्र और राज्य दोनों के मंत्रिपरिषद के आकार सीमित करने के लिए एक अधिनियम किया गया। संशोधन द्वारा संविधान का अनुच्छेद 75 में एक नया खंड एक ए जोड़ा गया, जिसके अनुसार मंत्रिपरिषद में प्रधानमंत्री सहित मंत्रियों की कुल संख्या लोकसभा के कुल संख्या के 15% से अधिक नहीं होगा। इसी प्रकार अनुच्छेद एक में एक नया खंड एक ए जोड़ा गया, जो किसी राज्य मंत्रिपरिषद के आकार को उस राज्य की विधानसभा के कुल सदस्यों की संख्या 15% तक सीमित कर दिया, लेकिन बाहर से कम नहीं, बारह से कम नहीं। आगे देखते हैं हम इसके बारे में और दिया गया यहाँ पे। इक्यावन नाइन्टी वन संशोधन में दल बद दल बदलुओं के मंत्री पद से आयोग ठहराने का प्रावधान भी शामिल किया गया, जिससे दल बदल विरोधी कानून को मजबूती मिली। निन्यानवे संविधान संशोधन अधिनियम 2014 के तहत राष्ट्रीय नए राष्ट्रीय नियुक्त आयोग की स्थापना की गई थी, ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं यहाँ पे, ये तो हो गया रिपीट बार बार हो रहा है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे हम। क्वेश्चन है कि संविधान संशोधन द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र बनाया गया? किस संविधान संशोधन द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र बनाया गया? तो सिक्सटी नाइन उनहत्तरवां संविधान संशोधन द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी बनाया गया था। देखते हैं इसके बारे में आगे यहाँ पे दिया हुआ है कि भारतीय संविधान के उनहत्तरवें संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे में दिल्ली को विशेष दर्जा प्रदान किया गया और इसे राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र घोषित किया गया। इसने राज्य के लिए एक राज्य विधानसभा और मंत्रिपरिषद बनाई। इस अधिनियम के तहत आदित्यनाथ झा दिल्ली के पहले उपराज्यपाल बने। ये क्वेश्चन पूछेगा कि दिल्ली का पहला उपराज्यपाल कौन थे, तो आदित्यनाथ झा, ध्यान रखिएगा। संविधान का अनुच्छेद दो सौ उनचालीस ए ए ने दिल्ली को केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दिया। कब? दो सौ उनचालीस ए ए। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत के संविधान की निम्नलिखित में से कौन सी अनुसूची प्रथम संवैधानिक संशोधन द्वारा जोड़ी गई थी? तो नौवीं अनुसूची जो है ये प्रथम संवैधानिक संशोधन द्वारा जोड़ी गई थी। कौन सी अनुसूची? नौवीं अनुसूची। अब देखते हैं सभी अनुसूची के बारे में पहले हम देख लेते हैं। सबसे पहले छठी अनुसूची देखते हैं। छठी अनुसूची में क्या कहा गया? असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम चार राज्य है में आदिवासी क्षेत्र का प्रशासन से संबंधित है। ठीक है, इससे इससे पहले संविधान संशोधन में नहीं जोड़ा गया था। दसवीं अनुसूची में देखते हैं, विधायिका के सदस्यों के दल बदल के आधार पर आयोग संबंधित इसे उन्नीस सौ पचासी में बावनवें संशोधन द्वारा जोड़ा गया था। ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे नौवीं अनुसूची और सातवीं अनुसूची के बारे में हम देखते हैं। नौवीं अनुसूची क्या करे, यह पहला संवैधानिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन में जोड़ा गया था। इसमें भूमि सुधार और अन्य सामाजिक आर्थिक उपायों से संबंधित कानूनों की वैधता सुनिश्चित करने के लिए न्यायिक समीक्षा से मुक्त कानून शामिल है, इसलिए सही विकल्प है, ये ध्यान रखिए। सातवीं अनुसूची यहाँ पे ये नहीं है। सातवीं अनुसूची संघ और राज्य के बीच शक्तियों के वितरण को सूचीबद्ध करता और मूल संविधान का हिस्सा था। नौवां संशोधन हो गया। अब देखते हैं आगे यहाँ पे भारत के संविधान में वर्तमान में 448 अनुच्छेद है, 25 भाग है और 12 अनुसूचियां हैं। और मूल संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, 22 भाग और 8 अनुसूचियां हैं। भारत का संविधान 29 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर तैयार हुआ, जिसको 26 जनवरी 1950 से पूरे देश में लागू किया गया। ये तो हो गया। अब यहाँ से हम सब एक एक करके हम अनुच्छेद देखेंगे। टोटल 80 गो अनुच्छेद है, ध्यान से आप टोटल यहाँ पे 80 अनुच्छेद देखेंगे। चलिए स्टार्ट देखते हैं। यहाँ पे अनुच्छेद नंबर एक में क्या कहा गया है, संघ का नाम और राज्य क्षेत्र। अनुच्छेद नंबर थ्री में क्या कहा गया है, नए राज्य का निर्माण करना, वर्तमान राज्यों के क्षेत्र के सीमाओं या मौजूदा राज्यों का नामों में परिवर्तन करना। अनुच्छेद नंबर तेरह में क्या कहा गया है, मौलिक अधिकारों को असंगत उनका अल्पीकरण करने वाली विधि के बारे में कहा गया। अनुच्छेद नंबर चौदह का कहा गया है, कानून के समक्ष समानता। अनुच्छेद नंबर सोलह, सरकारी नौकरी के सभी के अवसर समानता मिलती है। अनुच्छेद नंबर सोलह में कहा गया है। अनुच्छेद सत्रह में क्या कहा गया है, अस्पृश्यता का उन्मूलन। अनुच्छेद उन्नीस, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में कुछ अधिकारों का संरक्षण। अनुच्छेद नंबर इक्कीस, प्राण और दैहिक स्वतंत्रता संरक्षण के बारे में कहा गया है। आगे देखते हैं अनुच्छेद नंबर इक्कीस ए में क्या कहा गया है, प्राथमिक शिक्षा का अधिकार। अनुच्छेद नंबर पच्चीस में अंतरात्मा की स्वतंत्रता, मन चाह काम, धर्म प्रसार प्रचार का स्वतंत्रता करना। अनुच्छेद नंबर थर्टी, अल्पसंख्यकों और शैक्षिक संस्थानों को स्थापित करने का प्रशासन कर, प्रशासन करने का अधिकार। अनुच्छेद नंबर इकतीस सी में कुछ निर्देश सिद्धांत को प्रभावित करने वाली विधियों को इसमें कहा गया है। आगे देखते हैं अनुच्छेद बत्तीस देखते हैं। बत्तीस में मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए रीट सहित अन्य का उपचार है इसमें। अनुच्छेद नंबर अड़तीस, राज्य लोगों का कल्याण बढ़ावा देने के लिए एक सामाजिक व्यवस्था बनाएगा। अनुच्छेद नंबर चालीस में ग्राम पंचायतों का संगठन। अनुच्छेद नंबर चालीस में ही कहा गया है ग्राम पंचायत का संगठन। अनुच्छेद चौवालीस में नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता। अनुच्छेद छियालीस में, अनुच्छेद पैंतालीस में छः साल से कम उम्र बच्चों के लिए अनिवार्य शिक्षा प्रावधान करना। अनुच्छेद ये पैंतालीस में कहा गया है।
अनुच्छेद नंबर छियालीस में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति और अन्य कमजोर वर्गों को शैक्षिक और आर्थिक हितों को बढ़ावा देना। अनुच्छेद पचास में कार्यपालिका से न्यायपालिका के अलग किया जाना। अनुच्छेद इक्यावन अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देना, ये कहा गया है। अनुच्छेद नंबर देखते हैं आगे इक्यावन ए में, इक्यावन ए में मौलिक कर्तव्य के बारे में वर्णन किया गया है अनुच्छेद इक्यावन में। अनुच्छेद बहत्तर में राष्ट्रपति की शक्तियों जैसे क्षमा देना, सजा निलंबन, कुछ मामलों में सजा कम करना इत्यादि इत्यादि का प्रावधान है अनुच्छेद बहत्तर में। अनुच्छेद चौहत्तर में राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद का गठन किया गया है। अनुच्छेद नंबर छिहत्तर में भारत के एक महान्यायाधीश होगा। अनुच्छेद नंबर अठहत्तर में राष्ट्रपति को जानकारी इत्यादि प्रधानमंत्री के कर्तव्य द्वारा किया जाएगा। अनुच्छेद नंबर 110 धन विधेयकों की परिभाषा। अनुच्छेद नंबर 112 वार्षिक वित्तीय का वितरण। अनुच्छेद नंबर 123 संसद के मध्यावकाश के दौरान राष्ट्रपति की अध्यादेश दिया गया। अनुच्छेद नंबर 143 में सुप्रीम कोर्ट से परामर्श करने के राष्ट्रपति की शक्ति। अनुच्छेद नंबर 148 भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षा। अनुच्छेद नंबर एक सौ उनचास भारत के नियंत्रण महालेखा परीक्षा की शक्तियाँ, ये सभी इसमें कहा गया है। आगे देखते हैं अनुच्छेद नंबर 155 देखते हैं, राज्यपाल की नियुक्ति अनुच्छेद 155 में कहा गया है। अनुच्छेद नंबर 161 में क्षमा को कम करने, टालने, निलंबित करने की राज्यपाल की शक्ति को देना है। अनुच्छेद नंबर एक में राज्यपाल की सहायता सलाह के लिए मंत्रिपरिषद का गठन करना। आगे दिया यहाँ पे अनुच्छेद नंबर एक सौ पैंसठ में राज्य के महाधिवक्ता। अनुच्छेद नंबर एक सौ सड़सठ राज्यपाल की जानकारी देने के लिए मुख्यमंत्री का कर्तव्य होना चाहिए। अनुच्छेद नंबर एक सौ अड़सठ राज्यों में विधानमंडल की व्यवस्था। अनुच्छेद नंबर एक सौ उनहत्तर राज्यों में विधान परिषद की संरचना। अनुच्छेद एक सौ सत्तर राज्यों में विधानसभाओं की संरचना। अनुच्छेद नंबर एक सौ इकहत्तर में राज्यों के विधान परिषद की संरचना। ये सभी अनुच्छेद हैं, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप एक बार वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे एक बार। चलिए तो आगे देखते हैं। अनुच्छेद नंबर एक सौ तिहत्तर राज्य विधानमंडल सदस्य के लिए योग्यता। अनुच्छेद नंबर एक सौ चौहत्तर राज्य विधायिका का सत्र, सत्रवासन और राज्य विधायिका का विघटन। अनुच्छेद एक सौ अठहत्तर में विधानसभा के स्पीकर और डिप्टी स्पीकर, अनुच्छेद एक सौ अठहत्तर में ये बात कहा गया है। अनुच्छेद नंबर वन नाइन फोर महाधिवक्ता की शक्ति, विशेषाधिकार और प्रतिरोधक क्षमता। ठीक है, आगे देखते हैं। आगे यहाँ पे कि अनुच्छेद 212 में न्यायालयों को राज्य विधानमंडल की कार्यवाही के बारे में पूछताछ करने का अधिकार नहीं। अनुच्छेद 213 में राज्य विधानमंडल के अवकाश में राज्यपाल द्वारा अध्ययन करना। अनुच्छेद 214 में राज्यों के लिए उच्च न्यायालयों की व्यवस्था। अनुच्छेद 217 में उच्च न्यायालय में न्यायाधीश की नियुक्ति। अनुच्छेद 226 में उच्च न्यायालयों के रिट जारी करने की शक्ति 226 में कहा गया है।
ठीक है। अनुच्छेद दो सौ उनचालीस ए ए में कहा गया है दिल्ली के संबंध में विशेष उपबंध कहा गया। अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस बी में पंचायतों का गठन, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस सी में पंचायतों की संरचना, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जी में पंचायतों की जिम्मेदारी, शक्तियाँ, अधिकार और अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस के में पंचायतों का चुनाव। ये मेन मेन है यहाँ पे। आगे देखते हैं हम यहाँ पे अनुच्छेद दो सौ तिरसठ अंतर्राज्यीय परिषद के संबंध प्रावधान करना। अनुच्छेद दो सौ पैंसठ कानून के प्राधिकार के बिना करों का अधिरोपण न किए जाना, ये बात कहा गया है। आगे देखते हैं यहाँ पे अनुच्छेद दो सौ पचहत्तर में कुछ राज्यों को संघ अनुदान करना। अनुच्छेद दो सौ अस्सी में वित्त आयोग की स्थापना। अनुच्छेद तीन सौ में वाद और कार्यवाहियाँ। अनुच्छेद तीन सौ ए में विधि के प्राधिकार के बिना शक्तियों को संपत्ति से वंचित न किया जाना, ठीक है, ये सब कहा गया है। आगे दिया है अनुच्छेद तीन सौ बीस में लोक सेवाओं आयोग की कार्य करना। अनुच्छेद तीन सौ तेईस ए में प्रशासनिक न्यायाधिकरण ये कहा गया है इसमें, ठीक है। ये टोटल अस्सी गो है। और चलिए तो हम आगे देखते हैं सेवेंटी नाइन अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संविधान में संशोधन करने के संसद की शक्ति और इसकी प्रक्रिया, और अनुच्छेद तीन सौ सत्तर में जम्मू कश्मीर राज्य के अस्थायी प्रावधान करना। फ्रेंड वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करेंगे। कमेंट में बताएं कि वीडियो कैसी लगी। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।